आप, मैं, हम सभी लोग यार अपने WiFi नेटवर्क को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं। वजह एक ही है कि हम लोग नहीं चाहते कि यार मेरे WiFi router के साथ कोई ऐसी डिवाइस कनेक्ट हो जिसको मैं नहीं जानता। तो आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं WiFi monitor analyzer of WiFi network का। लेकिन इससे पहले मैं आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं जो मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आए हैं। और मैं सबसे पहले आपको यहां पर बता दूं, मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर बस WiFi से रिलेटेड एप्लीकेशंस और WiFi से रिलेटेड राउटर्स का रिव्यू करता रहता हूं। अगर आप WiFi से रिलेटेड कुछ भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो इस चैनल को बस सब्सक्राइब कर लें आप, क्योंकि फ्यूचर में आप WiFi से रिलेटेड बहुत कुछ जानने वाले हैं। तो आज की इस एप्लीकेशन में हम रिव्यू करते हैं इस एप्लीकेशन का और देखेंगे कि क्या इस एप्लीकेशन के ज़रिए हम ये जान सकते हैं कि मेरा इंटरनेट मतलब मेरा WiFi कौन-कौन चला रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की अगर डाउनलोडिंग की बात की जाए ना, तो इस एप्लीकेशन को एक लाख से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है और 4.4 की रेटिंग है, जो कि काफ़ी सही रेटिंग है। तो मैं यहाँ इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और देखते हैं कि क्या इस एप्लीकेशन के ज़रिए हम अपने जो WiFi के साथ कनेक्टेड डिवाइस हैं उनको कंट्रोल कर पाएंगे या फिर नहीं। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं कनेक्टेड WiFi नेटवर्क। यहाँ पर आपको आपके WiFi की कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसके साथ अभी आपका मोबाइल या कोई भी डिवाइस कनेक्ट है, कि आपके WiFi router का एस एस आई डी क्या है, मतलब आपके WiFi router का नेम और बी एस एस आई डी, और आप जिस WiFi router के साथ कनेक्ट है वो किस कंपनी का है और मज़ीद इंफॉर्मेशन। लेकिन इससे नीचे हमें ऑप्शन मिलती है स्पीड। आप ये इस एप्लीकेशन के ज़रिए लाइव बड़े अच्छे से यार ये जान सकते हैं इस वक्त मेरे डिवाइस पर स्पीड कितनी आ रही है। और क्योंकि इस वक्त ना तो मैं कोई चीज़ डाउनलोड कर रहा हूँ ना अपलोड कर रहा हूँ, तो स्पीड यहाँ पर मुसलसल एक जैसा नहीं है। अगर आप कोई चीज़ डाउनलोड करेंगे या अपलोड करेंगे तो आप सही तरीके से ये जान सकेंगे कि आपके मोबाइल पर स्पीड कितनी आ रही है। और इससे नीचे आप यहाँ देख सकते हैं नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ पर आपको आपके WiFi router के आईपी एड्रेस देखने में मिलेंगे। इसके बाद हमें ऊपर ऑप्शन मिलती है नेटवर्क्स। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये एप्लीकेशन आपको बताएगी आपके आसपास जो WiFi राउटर्स लगे हैं वो कौन-कौन से हैं और कितने सिग्नल मेरे मोबाइल तक आ रहे हैं, और वो router जिस कंपनी के हैं आप यहाँ पर उस कंपनी के बारे में भी देख सकते हैं कि जो मेरे आसपास router लगे हैं वो किस कंपनी के हैं।
इसके बाद हमें ऑप्शन मिलती है चैनल्स। अब ये ऑप्शन भी बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शन है। जैसा कि अभी मैं जिस WiFi router के साथ कनेक्ट हूँ ना, वो फाइव जी है और आप यहाँ चैनल नंबर देख सकते हैं। इस ऑप्शन के ज़रिए दरअसल आप ये देख सकते हैं कि आपके आसपास कितने ज़्यादा WiFi राउटर्स लगे हैं और अगर सभी के चैनल सेम हैं तो कहीं ना कहीं आपको मसला आएगा कि सिग्नल आप तक सही से नहीं आएंगे। तो अगर आपका चैनल नंबर भी वही है जो सभी राउटर्स का है तो आप अपना चैनल नंबर चेंज कर लें ताकि सही से आपके मोबाइल तक या आपके किसी भी डिवाइस तक सिग्नल सही से पहुंच सके और आपको प्रॉपर इंटरनेट स्पीड मिल सके। ठीक है, इसके बाद हमें ऑप्शन मिलती है स्ट्रेंथ। ये भी बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, आप इस ऑप्शन के ज़रिए अपनी सिग्नल स्ट्रेंथ के बारे में देख सकते हैं। अब जो मेरी डिवाइस है आप यहाँ पर देख सकते हैं माइनस थर्टी फाइव या थर्टी के अराउंड मेरे पास सिग्नल आ रहे हैं। और मज़ीद आप नेटवर्क्स के बारे में देख सकते हैं जो आपके आसपास हैं। इसके बाद हमें ऑप्शन मिलती है स्पीड, जो हमें होम पेज पर भी मिलती थी, लेकिन आप यहाँ ज़रा डिटेल्ड में देख पाएंगे। और इसके बाद हमें मेन ऑप्शंस मिलती है स्कैन। भाई ये वो ऑप्शन है जिसके ज़रिए आप ये देख पाएंगे आपके WiFi router के साथ कौन-कौन सी डिवाइस कनेक्ट है। अगर मैं यहाँ स्कैन बटन पर क्लिक करता हूँ तो जैसा कि इस एप्लीकेशन ने स्कैन करके हमें रिज़ल्ट दिया कि मेरे WiFi router के साथ फ़िलहाल अभी एक ही डिवाइस कनेक्ट है, क्योंकि अभी सुबह के साढ़े नौ का टाइम है, लोग ज़्यादातर सो रहे हैं, तो फ़िलहाल तो अभी एक ही डिवाइस कनेक्ट है। लेकिन जितने भी आपके इस WiFi router के साथ डिवाइसेस कनेक्ट होंगी ना, इस ऑप्शन के ज़रिए आप बड़े अच्छे से जान पाएंगे। और यही नहीं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरे इस WiFi router के साथ जो डिवाइस कनेक्ट है वो सैमसंग की डिवाइस कनेक्ट है। इसी तरह से अगर आपके WiFi router के साथ कोई मोटोरोला या फिर हुआवे या किसी भी कंपनी का डिवाइस कनेक्ट हो तो ये एप्लीकेशन आपको बता देगा कि आपके WiFi के साथ जो कनेक्टेड डिवाइस है वो किस कंपनी की है। तो ये था इस एप्लीकेशन के बारे में हमारा रिव्यू। मुझे उम्मीद है कि आपको ये एप्लीकेशन रिव्यू पसंद आया होगा। अगर आप गूगल प्ले स्टोर में WiFi से रिलेटेड एप्लीकेशंस के बारे में जानना चाहते हैं ना कि कौन सी एप्लीकेशन कैसे काम करती है, तो आप हमारे चैनल WiFi Apps Review को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप फ्यूचर में हमारी कोई भी नई वीडियो मिस ना कर पाएँ।